जैसे जैसे लोकसभा चुनाव निकट आ रहे हैं, बीजेपी फ्रंट फुट पर खेलती दिख रही है। jharkhand की राजनीति में भाजपा की गतिविधियां बढ़ गई हैं। शायद यही कारण है कि भाजपा नेतृत्व ने चार साल से लटके चल रहे नेता प्रतिपक्ष के मामले को मिनटों में सुलझा दिया। इतना ही नहीं, नया सचेतक भी सामने ले आए। इन दोनों पदों पर दो चेहरे लाकर भाजपा ने जो दांव खेला है, राजनीति के जानकार उसे मास्टर स्ट्रोक बता रहे हैं। कहा जा रहा है कि बीजेपी ने इस बहाने हर वर्ग को साधने की कोशिश की है। jharkhand विधानसभा में अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित नौ सीटों में देवघर, जमुआ, चंदन क्यारी, सिमरिया, चतरा, छतरपुर, लातेहार, कांके और जुगसलाई है। पिछले विधानसभा चुनाव में इन आरक्षित सीटों में से भाजपा ने छह पर जीत दर्ज की थी। भाजपा आलाकमान ने नेता विधायक दल के पद पर amar bauri को बिठाकर एक साथ कई संदेश दिए हैं। बीजेपी क्षेत्रीय दल jharkhand मुक्ति मोर्चा से मुकाबले के लिए बड़े जातीय समूहों पर फोकस कर रही है। पिछले विधानसभा चुनाव में jharkhand की 28 एसटी सीटों में से भाजपा महज दो सीटें ही जीत सकी थी, लेकिन अनुसूचित जाति के लिए सुरक्षित नौ सीटों में से छह सीटों पर कब्जा जमाया था। देवघर, जमुआ, चंदन क्यारी, सिमरिया, छतरपुर और कांके पर भाजपा के प्रत्याशी जीते, जबकि jharkhand मुक्ति मोर्चा ने लातेहार और जुगसलाई सीट पर कब्जा किया। राजद के हिस्से में चतरा सीट आई। मतलब भाजपा इस वर्ग में स्थान बनाने में सफल रही थी। अब भाजपा amar bauri को आगे कर इन आरक्षित सीटों के साथ-साथ पूरे राज्य में दलितों को गोलबंद करने की कोशिश कर रही है। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष babulal marandi भी हेमंत सोरेन की तरह ही संथाल आदिवासी समुदाय से हैं। उन्हें आगे करने के पीछे का उद्देश्य आदिवासी सुरक्षित सीटों पर फिर से भाजपा की वापसी करना है। बाबूलाल इसके लिए जोर आजमाइश भी कर रहे हैं। बाबूलाल आज बीजेपी का आदिवासी चेहरा है और पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने तो उन्हें प्रदेश में पूरी बागडोर ही सौंप दी है। इतना ही नहीं, भाजपा विधायक दल के नेता के साथ ही विधानसभा में विधायक दल का सचेतक मांडू विधायक जयप्रकाश भाई पटेल को बनाया गया है। पटेल राज्य के प्रभावी कुर्मी समुदाय से आते हैं। वे भाजपा विधायक दल के नेता की रेस में भी थे, परंतु विधायकों का अपेक्षित समर्थन नहीं मिलने के कारण मामला लटक गया था। jharkhand मुक्ति मोर्चा में रहे जयप्रकाश भाई पटेल के पिता टेकलाल महतो कुर्मी समुदाय में काफी प्रभावशाली थे। उन्हें सचेतक बनाकर भाजपा ने इस समुदाय को भी साधने की कोशिश की है।
अब स्थिति यह है कि प्रदेश भाजपा में सभी प्रमुख पदों पर आयातित चेहरे ही आसीन हैं। प्रदेश अध्यक्ष babulal marandi ने राजनीतिक सफर बीजेपी से ही शुरू किया, लेकिन 14 वर्ष तक अलग रहकर अपनी पार्टी Jharkhand विकास मोर्चा चलाते रहे। पिछले विधानसभा चुनाव के बाद उन्होंने अपने दल का भाजपा में विलय कर लिया। amar bauri ने पहला चुनाव वर्ष 2014 में Jharkhand विकास मोर्चा के टिकट पर जीता। जीत हासिल करने के बाद वे बीजेपी में शामिल हो गए। भाजपा के नए सचेतक जयप्रकाश भाई पटेल ने राजनीतिक सफर Jharkhand मुक्ति मोर्चा से शुरू किया। हेमंत सोरेन जब पहली बार राज्य के मुख्यमंत्री बने तो वे उनके कैबिनेट में शामिल थे। पिछले विधानसभा चुनाव से पहले तत्कालीन मुख्यमंत्री रघुबर दास ने उन्हें बीजेपी में शामिल कराया और टिकट भी दिलवाया। वह भाजपा के टिकट पर चुनाव जीते और विधायक बने। अब आने वाले चुनाव ही बताएंगे कि ये सारे एक्शन बीजेपी के लिए मास्टर स्ट्रोक साबित होंगे या फ्लॉप शो बनकर रह जाएंगे।
IDTV indradhanush.